नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो यार, ब-, ब्रह्मोस मिसाइल पर रिभा इमरान के चैनल पर मैंने रिएक्शन दिया था उनके वीडियो पे कि पाकिस्तानी जनता क्या करिए। ब्रह्मोस पर एक और वीडियो बनाया है कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स ने, जो ब्रह्मोस की एक्सपोर्ट डील हमने की है, अ, फिलीपींस के साथ, उस पर। तो मुझे लगा कि यार दोनों ही वीडियोस पर बना देना चाहिए वीडियो। तो ये दूसरा वीडियो है ब्रह्मोस वाले पे। यहाँ पे लोग क्या कह रहे हैं, वहां पर तो रिभा वाले पे आपने देखा ही कि क्या हुआ। अब यहाँ पे लोग क्या कह रहे हैं ये भी मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए, अ, कि यहाँ के लोग क्या कह रहे हैं। वहाँ पे कुछ अलग ही एक भाई साहब थे, उन्होंने तो बात ही पता नहीं कहाँ घुमा दी। अब यहाँ पे ब्रह्मोस की बात हो रही है कि नहीं हो रही, यहाँ पे देखते हैं। तो चलिए, ये कैटालिस्ट रिकॉर्ड्स का वीडियो है और इसका टाइटल है India export BrahMos missile to Philippines, first export deal of BrahMos sign. तो चलिए इस पर देखते हैं कि पाकिस्तान के लोग क्या कह रहे हैं, देखते हैं भाई।
ऐसा है कि इंडिया ने ब्रह्मोस मिसाइल जो रशिया के साथ मिलकर बनाने का एक प्रोजेक्ट साइन किया था वो परचेज़ कर लिया गया, फिलीपींस ने परचेज़ कर लिया इंडिया से। क्या कहेंगे, कितनी बड़ी अचीवमेंट है इसकी?
अ, इंडिया की बात की जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग पे है, ठीक है। इंडिया पे सिर्फ, अ, जो है ऐसी वो मतलब चीज़ें प्रोडक्ट बनाते हैं कि वो मतलब सिर्फ फिलीपीन नहीं, मतलब पाकिस्तान के अलावा हर किस्म की कंट्री पे जो है इन्वेस्ट की जाती है। इंडिया हर किस्म की चीज़ बनाता है, मतलब उनका जो सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट होता है वो यही होता है कि वो फोकस करते हैं अपनी, अपनी पार्टी पर। अगर किसी आम कंट्रीज़ की बात की जाए तो वहाँ पर ऐसा नहीं होता कि कोई आम कंट्री चीज़ इंडिया पे आए। इंडिया वाली चीज़ें हर कंट्री पे मौजूद है, पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान में अगर बात की जाए तो कुछ ऐसी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें अवेलेबल होती हैं जिनके ऊपर लिखा होता है इंडिया, प्राइस इंडिया की लिखी होती है। तो इसके बारे में मतलब यही कहूँगा कि इंडिया जो है काफ़ी ज़्यादा तरक्की कर रहा है और अपना नाम बना रहा है, बल्कि वर्ल्ड रिकॉर्ड उनका नाम है। आज जो है ट्रेंड पे जा रहा है इंडिया। तो हम, हमें सब सबक मिलता है कि हमें भी उनको कुछ सीखना चाहिए। हमारे जो सियासतदान हुक्मरान हैं इनको, इनके, इनको सोचना चाहिए कि मतलब वो जैसे हमारा प्रदेश मुल्क है, ये नहीं कि वो किसी च-, चाइना पे है या ऑस्ट्रेलिया पे है या सिंगापुर पे है, वो हमारा प्रदेश मुल्क है, उनकी ज़ुबान हमसे मिलती है, उनका जो कंसेप्ट है हमारे साथ रिलेटेड है। अगर ऑस्ट्रेलिया में बात की जाए, हम ऑस्ट्रेलिया में चलेगा, हम किसी को एड्रेस पूछे वो बंदा एड्रेस नहीं बताएगा। इंडिया हमारा एक ऐसा प्रदेश मुल्क है कि हमें, हमें कुछ उनसे सीखना पड़ेगा। तो ये मेरा
बिल्कुल सही सर। ऐसा है कि ये जो प्रोजेक्ट है जो साइन किया गया है फिलीपींस और इंडिया के दरमियान में, ये 374 मिलियन डॉलर्स का प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ी डील है ये, ठीक है। क्या लगता है क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इंटरनेशनल मार्केट पे, इंडिया के इमेज पे? क्या लगता है क्या जो है ना इस चीज़ को देखा जाएगा किस तरह?
यार इंडिया को बेनिफिट होगा वो अगर उन्होंने चीज़ एक थ्री चले आप 74 मिलियंस की बात कर ले, इतने में अगर वो सेल्स हो जाता है ना तो उनको 50% मार्जिन है इंडिया वालों को। और जो फिलीपीन है वो तो इंडिया से बड़ी, अ, जो अमीर मुल्क है, वो तो कुछ भी खरीद सकता है, लेकिन जो मेहनत है वो ज़्यादा इंडिया की है।
ये I think ये एक बहुत अच्छी अचीवमेंट होगी इंडिया के लिए, इंडिया की फेम के लिए।
आ, वैसे हमारे पाकिस्तान में लाइक इंडिया को उस क्लास में नहीं रखा जाता, बट I think हमें इस चीज़ पे जज नहीं करना चाहिए किसी भी कंट्री को। लाइक अगर हम इस फील्ड में आएँ तो ये टेक्नोलॉजी में बहुत एडवांसमेंट है और I think ये बहुत अच्छा स्टेप है और ये ओवरऑल इसका इम्पैक्ट हमारी नेशन पे भी और बाकी नेशंस पे भी बहुत अच्छा है, तो हमें इस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए and I am really happy for it.
बिल्कुल सही। सर, आपको क्या लगता है कि पा-, अ, क्योंकि ऑलरेडी रशिया और इंडिया का कंबाइंड प्रोजेक्ट था जिसकी मैन्युफैक्चरिंग, कंपोजिंग और उसके बाद एक्सपोर्ट भी इंडिया ही करेगा, तो आपको क्या लगता है दूसरी कंट्रीज़ पर किस तरह का इम्पैक्ट पड़ेगा? क्योंकि ऑलरेडी इंडिया की इकॉनमी इतनी स्ट्रांग है, कहाँ से जो है इतनी ज़्यादा मोटिवेशन और इतनी ज़्यादा, अ, जो है मैन, अ, लेबर आ रही है, जो इतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आ रहा है इंडिया?
देखें, अ, India frankly speaking is a good nation, like hard working nation. तो I think हम लोगों को किसी भी चीज़ का, किसी भी नेशन का जो पॉजिटिव पॉइंट्स है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए और वो हार्ड वर्किंग है और हमें उनसे मोटिवेशन लेनी चाहिए कि हम लोगों को भी ऐसे प्रोजेक्ट्स क्रिएट करें कि हमारा इंटरनेशनल मार्केट में हम लोगों का नाम हो और हम लोग अच्छा परफॉर्म करें और लोग हमें अच्छे नाम से जानें, लाइक पाकिस्तान को भी। तो पाकिस्तान को भी ऐसे प्रोजेक्ट्स जो है इनिशिएट करने चाहिए जिसमें इस तरह का पॉजिटिव जो है इमेज हो हमारी सारी नेशन पे और हम लोग फर्दर तरक्की कर सकें।
अच्छा ज़ईम सर, ऐसा है कि अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान की टेक्निकल जो फील्ड है वो कहाँ पर लैक कर रही है? यहाँ पर इन्वेंशंस, डिस्कवरीज की बात क्यों नहीं होती?
देखें, पाकिस्तान सॉरी टू से इस फील्ड में बहुत वीक है। इस पे स्पेशली गवर्नमेंट को वर्क करना चाहिए, इस फील्ड पे जोर देना चाहिए, क्योंकि ये फील्ड हम लोग इसको बाईपास करते हैं, हम लोग इसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते, बट इस फील्ड में हम लोग बहुत आगे जा सकते हैं और हमारे पास बहुत टैलेंट मौजूद है। बस उसको सिंपल थोड़ा सा ग्रूम करने की ज़रूरत है, जो कि हमें चाहिए कि हम लोग खुद भी पर्सनल एफर्ट भी करें उसके लिए और इंटरनेशनल एफर्ट्स भी होनी चाहिए और ऐसे इंस्टीट्यूट्स क्रिएट होने चाहिए कि जहाँ पे लाइक इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स हों लाइक और अप्रिशिएट किया जाए। लाइक पाकिस्तान में इस तरह की अप्रिसिएशन नहीं है इस फील्ड से रिलेटेड। तो
सही, बहुत शुक्रिया ज़ईम सर हमारे साथ मौजूद थे। उनका यही कहना है कि मोटिवेशन और एप्रिसिएशन बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। पाकिस्तान में भी अगर हमारी जितनी भी फील्ड्स हैं उनको मोटिवेट किया जाए, उनको अप्रिशिएट किया जाए और उनको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाए तो डेफिनेटली पाकिस्तान भी ग्रो कर सकता है। ज़ईम साहब हमारे साथ मौजूद थे, आगे बढ़ेंगे और लोग।
उन्होंने जो परचेज़ कर लिया है, जैसे कि हमेशा से इंडिया जो है बहुत ही अक्लमंदाना फैसले करता आया है, वो ये नहीं चाहते हैं कि वो जो है ना किसी के ऊपर डिपेंड करें। उन्होंने परचेज़ कर लिया, उनसे ये बहुत ही अच्छी अचीवमेंट है, बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। अब वो इसके जो है ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो उनके पास होगा तो, अ, दूसरे कंट्रीज़ को जो है एक डर होगा, जैसे कि एट-, अ, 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 एटॉमिक बॉम्ब का डर रहता है सबको कि इनके पास है, ये कभी भी हमने ऊ-, ऊंची नीची की, हैंकी फैंकी की तो ये कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह इस चीज़।
मोहतरमा मोहतरमा को कुछ पता नहीं है। आ, <clears throat> एटम बम है पास में तो डर नहीं होता साहब, ऐसा नहीं है। एटम बम तो निन्यानवे में भी एटम बम था ना पाकिस्तान के पास, और भारत के पास भी था। तो एटम बम जो है ना वो सिर्फ काउंटर बैलेंस करने के लिए है, बाकी उसके लिए नहीं है। और एटम बम चलाने के मैं बहुत खिलाफ हूँ। पहली और आखिरी बार जापान में चला था एटम बम, अमेरिका ने गिराया था। उस वक्त भी जो तबाही हुई थी उसका अंदाज़ा लोगों को नहीं था कि क्या तबाही होगी, लेकिन जब तबाही देखी लोगों ने उसके बाद लगा कि यार एटम बम क्या चीज़ है और दोबारा इसका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। आप वैसे लड़ते रहिए, कन्वेंशनल वॉर लड़िए, लेकिन एटॉमिक न्यूक्लियर वॉर नहीं होनी चाहिए, धरती ख़त्म हो जाएगी। जापान में जो बम फूटा था उससे हज़ार गुना ज़्यादा पावरफुल बम इस समय इंडिया के पास भी है, पाकिस्तान के पास भी है। तो न्यूक्लियर वॉर ना हो तो ज़्यादा बेहतर है। और जब नौबत ही आ जाएगी तो भाई ठीक है भाई, एक दूसरे को मारो, ख़त्म करो, बात ख़त्म। <laughs>
इस चीज़ का भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जो हुई है, जो अचीवमेंट की है इंडिया ने, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इससे अब उनके वजह से जो है डर रहेगा कि अगर हैंकी फैंकी कोई की तो इंडिया जो है वो ये चीज़ कर सकता है। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है इंडिया के लिए।
Exactly. अच्छा, इंडिया की ये जो मिसाइल की हम बात करें ब्रह्मोस की, इसकी मैन्युफैक्चरिंग, कंपोजिंग और उसके बाद एक्सपोर्ट भी इंडिया खुद करेगा फिलीपीन को, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लगता है इंटरनेशनल मार्केट किस तरीके से देखेगी इस चीज़ को, इटसेल्फ इंडिया की लेबर को, इंडिया को कितना फ़ायदा होगा, क्या लगता है, क्या इमेज रखती है आप?
इंडिया की इमेज जो है वो बहुत ही अच्छी और अपग्रेड हो जाएगी और मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन अगर वो अपनी ही made in India made in India करने लगेंगे तो ये बहुत अच्छी बात है।
ओके, बिल्कुल। exactly, एग्जैक्टली।
वो बहुत और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मेक इन इंडिया के प्रोसेस के थ्रू जो है वो बन रही है और ये एक और अचीवमेंट उनकी इन अचीवमेंट्स में शामिल हो गई है।
हम्म हम्म।
तो हम लोग उनको बहुत ही अच्छा तरह कहते हैं कि बेस्ट ऑफ लक और ये और भी ज़्यादा अचीवमेंट्स करें और उनकी इमेज जो जाएगी अब बाकी कंट्रीज़ में या दुनिया भर में वो बहुत ही आला और अच्छी होगी।
बिल्कुल सही। आपको क्या लगता है पाकिस्तान की टेक्निकल फील्ड क्यों इतनी पीछे है, हम क्यों इन्वेंशंस की, डिस्कवरीज की बात नहीं करते?
क्योंकि हमारे में ये कल्चर ही नहीं है, इन्वेंशंस का, डिस्कवरीज का कल्चर नहीं है। हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं, बहुत काबिल साइंटिस्ट हैं, लेकिन हम लोग उनका हाल वही करते हैं जो हमने अपने अब्दुल कदीर खान साहब का किया था। तो अगर इस तरह करेंगे तो फिर उनके अंदर कैसे ये मोटिवेशन आएंगी कि वो ये काम कर सकें। जब ये मोटिवेशन नहीं आएंगी, हालांकि वो करते हैं काम, लेकिन उनकी उनको अप्रिशिएट ही नहीं किया जाता, उनको गद्दार वतन का नाम दे दिया जाता है।
राइट, राइट।
तो किसका दिल करेगा कि फिर वो इस तरह की इन्वेंशन और डिस्कवरीज करें। और मुझे मैं ये पैगाम देना चाहती हूँ कि अगर इस तरह की इन्वेंशन और डिस्कवरीज होंगी ही तो ही हम लोग चल सकते हैं, वरना हम फिर वो जो कर गए हैं अब्दुल कदीर खान साहब, अल्लाह पाक उनको जन्नत नसीब करे, वो जो कर गए हैं फिर हम सिर्फ उनके ऊपर ही बैठे रहेंगे, दुआएं दें उनको जो कि ये भी कर गए हैं हमारे लिए।
हाँ हाँ, बिल्कुल।
हम लोग तो मतलब अगर हमारा हाल ये होता जो अभी है तो फिर हम तो बैठे रहते। वो तो उन्होंने पता नहीं कितनी जेलें काटी हैं, कितने जुल्म बर्दाश्त किए हैं।
हम उनके कर्जदार। तो ये चीज़ें हमारे ये कल्चर में लाना चाहिए, रिसर्च का, डिस्कवरीज का, इन्वेंशंस का कल्चर पाकिस्तान में आना चाहिए।
बहुत बड़ी अचीवमेंट है इंडिया की। इंडिया देखें आजकल वैसे भी आप देखें कि इंडिया बहुत तरक्की कर रहा है, आईटी में भी बहुत तरक्की कर रहा है और डिफरेंट ये जो जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं सब सब में नंबर वन टॉप पे जा रहा है। तो मेरे हिसाब से तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
सर ऐसे है कि जो भी जो प्रोजेक्ट साइन किया गया है इसका 51 परसेंट इंडिया जो है इसका शेयर जो है वो इंडिया के पास है। उसके अलावा जो है इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग होगी, कंपोजिंग और उसके बाद एक्सपोर्ट भी इंडिया से हो रही है। इंटरनेशनल मार्केट पे कैसा इमेज जाएगा इंडिया?
देखें आप देखें कि इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, इंटरनेशनल मार्केट में इस इंडिया को और क्या चाहिए, इंडिया को और क्या चाहिए कि उनके मुल्क में एक चीज़ बन रही है, तो इससे बड़ी बात कोई नहीं है।
सर क्या कहेंगे पाकिस्तान की टेक्निकल एजेंसीज, टेक्निकल फील्ड जो है वो इतनी पीछे क्यों है? हमारे यहाँ पर डिस्कवरीज, इन्वेंशंस की बात क्यों नहीं की जाती?
देखें जैसे अभी आपने बात की कि इंडिया में वो एक प्रोजेक्ट लगा रहे हैं, वो वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कुछ भी नहीं है। क्यों? कि हमारे ऊपर कोई भरोसा ही नहीं करता। क्यों नहीं करता? कि हमारी जो पिछली हुकूमतें गुजर चुकी हैं, आप ज़्यादा बेहतर जानती हैं उनके बारे में, कि सारे तो चोर बैठे हुए थे। तो हमारा इमेज इंडिया के बराबर ज़ीरो है, बिल्कुल ज़ीरो है। इंडिया तो बहुत आगे जा चुका हुआ है। पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचने के लिए कुछ दस साल, पंद्रह साल, बीस साल अभी लगेंगे। तो एक वो क्या कहते हैं कि इमेज बनाने में कुछ टाइम लगेगा। इंशाल्लाह पाकिस्तान भी करेगा, लेकिन अभी वो टाइम नहीं है फ़िलहाल।
बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया कलीम साहब हमारे साथ मौजूद। उनका यही कहना था कि पाकिस्तान भी इस फील्ड में आगे बढ़ सकता है, लेकिन पाकिस्तान को अभी फील्ड में अपना नाम बनाने के लिए टाइम की ज़रूरत है। आगे बढ़ेंगे और लोगों से बात करेंगे हमारी पाकिस्तान को, पाकिस्तान की जो है टेक्निकल एजेंसीज़ को कि इस तरह के प्रोजेक्ट्स, इस तरह के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो यहाँ पर भी की जाए हमारे, क्योंकि ग्राउंड लेवल्स पर, बेसिक लेवल्स पर भी जो है उस तरह की जो है हमें नहीं नज़र आती है। फंडामेंटल चेंजेस बहुत ज़रूरी हैं। तो क्या लगता है पाकिस्तान को कोई मैसेज देना
यार पाकिस्तान की बात की जाए ना तो वो इस चीज़ को स्ट्रेस गौर ही नहीं करते हैं। वो क्या है, हमारे एक फ़न की बात ली जाए तो एक छोटा सा मरूंडा बना लेते हैं, पूरी दुनिया में जो दिखाया जाता है लो हमने मरूंडा बना लिया। सीरियस चीज़ें वो बनाते ही नहीं है। पाकिस्तान में गोल्ड फेक बन चुका है। पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो गोल्ड के नाम पर फेक बनी हुई हैं। एक चीज़ जो गोल्ड है, अगर आप मार्केट मार्केटिंग करेंगे ना तो पचास परसेंट गोल्ड फेक होता है। वॉश किया होता है, उसके बाद उनके ऊपर लेदरिंग की होती है, उसके बाद उनको मार्केट में ले जाया जा होता है। जब एंड पे पता चलता है ये तो गोल्ड ही फेक है। ये मतलब है पाकिस्तान इसमें बहुत नीचे है। हमारे गवर्नमेंट से ये मैसेज है कि इस चीज़ के बारे में भी गौर किया जाए। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड लड़के हैं जो कुछ ना कुछ बना सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बना सकते हैं। जो हमें चाहिए कि हमें ऐसा काम करना चाहिए कि हमारी चीज़ें पाकिस्तान से इंडिया जाए, ना कि इंडिया से पाकिस्तान।
आज का हमारा टॉपिक था ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में। ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर फ़िलिपीन और इंडिया के दरमियान जो प्रोजेक्ट साइन हुआ है, जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है, उसके बारे में हमने बात की, लोगों का ओपिनियन जाना, लोगों का ओपिनियन आप तक शेयर भी किया। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप नादिल को दे इजाज़त और देखते रहे कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स। अल्लाह।
तो दोस्तों वीडियो हो गया है ख़त्म और ये भी वीडियो बड़ा बढ़िया था यार। <laughs> लोगों को एक्चुअली जियोपॉलिटिक्स की भी समझ नहीं है और चीज़ों की भी समझ नहीं है। टॉपिक कुछ और होता है और बातें कहीं और चली जाती हैं। देखिए, बात ब्रह्मोस की है और ब्रह्मोस मिसाइल जो फिलीपींस को बेची गई है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वर्ल्ड पावर बैलेंस के लिए। फिलीपींस है बहुत छोटा सा मुल्क, लेकिन वो जिस जगह पर है ना, उस जगह की बहुत बड़ी अहमियत है और ये बात इंडिया बहुत अच्छी तरह से जानता है। इसीलिए फिलीपींस को उसने ये मिसाइलें बेची हैं, क्योंकि भविष्य में अभी आप देख लीजिए चीन के जो टकराव चल रहा है वो 27-28 मुल्कों से एक साथ चल रहा है और ये भविष्य में धीरे-धीरे टकराव बढ़ता जाएगा, क्योंकि चीन अपनी दादागिरी दिखा रहा है, जबरदस्ती कर रहा है और धीरे-धीरे लोग उसके खिलाफ आएंगे। तो लोग अगर उसके खिलाफ आएंगे तो अभी से उन देशों को मजबूत करने की कोशिशें शुरू हो चुकी हैं जो चीन के सामने खड़े होने वाले हैं, और फिलीपींस भी उनमें से एक है और इसमें मलेशिया भी आएगा। आप अभी देखते चलिए। तो ये जो है ना, अगर चीन ने अपनी हरकतें बंद नहीं की तो चीन के साथ बहुत बड़ी मुश्किल होने वाली है। और ब्रह्मोस मिसाइल को तो आपको पता ही है कि चीन किस तरह से उस पर ऐतराज़ जताता रहता है, और ब्रह्मोस एक बहुत बड़ी काट है चीन की, तो वो अब फिलीपींस के पास पहुंच जाएगी। दूसरी चीज, जो ये सारी बातें हो रही थी ना कि भाई पाकिस्तान क्यों नहीं ऐसा करता, पाकिस्तान को भी ऐसा करना चाहिए, पाकिस्तान में भी टैलेंट बहुत है, सारी बातें मान ली मैंने आपकी। होगा कैसे? कोई भी छोटी सी छोटी टेक्नोलॉजी भी जो होती है ना, उसके लिए बहुत दिमाग चाहिए। आप चाइना की तरह कॉपी करके बना तो लोगे, लेकिन आपने इन्वेंट नहीं किया, आपने कॉपी किया। और कॉपी करने से होगा क्या कि आपको भविष्य में प्रॉब्लम्स आएंगी। चाइना को भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आज तक वो ढंग का एक फाइटर जेट का इंजन नहीं बना पाया, डब्ल्यू एस टेन बना रहा है, लेकिन वो भी बहुत बेहतर इंजन नहीं है। तो जब तक आप इन्वेंशन पे, और ये बात चाइना जानता है, इसलिए अब उसने रिसर्च पे और आर एन डी पे ज्यादा फोकस किया है कि बॉस कॉपी करके तो बहुत चीजें हमने बना ली, लेकिन जब तक हम रिसर्च करके खुद चीजें नहीं जानेंगे कि चीजें कैसे होती हैं, तब तक मुश्किल होने वाली है। और भारत ये शुरू से जानता है कि भाई आर एन डी ही चाहिए, इसलिए भारत ने आर एन डी पे ज्यादा फोकस किया है। भारत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर क्यों कराता है? क्योंकि उस पर वो आर एन डी करता है। अगर जे एफ सेवनटीन की तरह प्लेन बनाना हो तो भारत के लिए बहुत ईजी है, सुखोई बना रहा था वो, जे एफ सेवनटीन की तरह ही बना रहा था। रशिया से चीजें आती हैं, हम यहाँ पे असेंबल कर लेते हैं। नासिक में हमारा प्लांट है, हम वहाँ पे वही काम कर रहे हैं जो आप इस वक्त जे एफ सेवनटीन को कह रहे हो। आप मत मानो भले कि आप ये मानो कि भाई जे एफ सेवनटीन हम बना रहे हैं तो जे एफ सेवनटीन हमारा है, नहीं है। आप मुझे बताओ जे एफ सेवनटीन के सारे ट्रायल्स चीन में क्यों होते हैं? आप ये बताओ कि जे एफ सेवनटीन की सारी टेस्टिंग चीन में क्यों होती है? जे एफ सेवनटीन के सारे प्रोटोटाइप चीन में क्यों बनते हैं? वो पी एस सी कामरा में क्यों नहीं बनते?
ये फर्क है बॉस, आप मानो या ना मानो। जब तक आप, आप क्यों बना रहे हो वहां पे ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो हमने रूस के साथ पार्टनरशिप की है, लेकिन हम रशिया में तो नहीं बन रहा ब्रह्मोस, या रशिया में उसका पार्ट तो नहीं बन रहा, रशिया में तो टेस्टिंग नहीं हो रही। आप इस चीज को समझिए, मैं भारतीय हूं इसलिए इस बात को नकार मत दीजिए, फर्क है। जे एफ सेवनटीन वहां पे चीजें होती हैं, आपके यहाँ पे आप असेंबल हो रही हैं। ब्रह्मोस में भी हमारी पार्टनरशिप है रशिया के साथ, लेकिन हम ब्रह्मोस की सारी टेस्टिंग यहीं करते हैं, ब्रह्मोस की सारी मैन्युफैक्चरिंग यहीं करते हैं, ब्रह्मोस में क्या-क्या चीजें बदलनी है नहीं बदलनी है सब कुछ यहीं पर होता है। हाँ, कंपनी में रशिया की भी हिस्सेदारी है, तो इस बात को समझिए, यही फर्क है। अब ब्रह्मोस मिसाइल, अभी ब्रह्मोस टू पे जो काम चल रहा है वो आगे आने वाले वक्त में वो बहुत बड़ा, अभी तो वन ही गेम चेंजर है, टू तो और ज्यादा खतरनाक होने वाली है। एमटीसीआर के मेंबर हम बन गए हैं, अब वो 600 किलोमीटर, 800 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर तक जाएगी रेंज उसकी। और फिर सोचिए ब्रह्मोस जैसी सुपरसोनिक, और उसकी स्पीड हाइपरसोनिक होने वाली है, <laughs> सुपरसोनिक भी नहीं, हाइपरसोनिक होने वाली है, और 9-10 मैक की रफ्तार से जाएगी। आप समझिए, अभी तो 3 मैक की रफ्तार है, तीन साढ़े तीन मैक की, अब वहां से वो 10 मैक की रफ्तार से जाएगी। तो अभी बहुत कुछ होने वाला है। और इंडिया जो काम कर रहा है ना, वो काम अब धीरे धीरे आने लगा है। जो आर एन डी पे उसने पिछले 30-40 साल, 45 साल लगाए हैं ना, अब उनका असर दिख रहा है, और देखते रहिए। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।